बैक। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग यह सीखेंगे कि how to edit the data and update it. तो जैसे कि प्रीवियस वीडियो में हम लोग सीखे थे कि कैसे एडिट करना चाहिए, जो कि क्लिक करते ही वो उसका रिकॉर्ड फेच होके इस टेक्स्ट बॉक्स में आ जा रहा है, राइट। तो नाउ गाइस अभी हमें क्या करना है, एडिट करते ही अगर समझिए आप डेटा एडिट कर दिए, जी एम डाल दिए, उसके बाद अपडेट करते हैं तो डेटा अपडेट भी हो जाना चाहिए, राइट। तो उसके लिए गाइस अभी स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग। तो ये रहा अपना code. Okay, let's close this one. Okay, तो ये अपना फाइल है, राइट। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, अपना एडिट मॉडल देखना है। ये तो ऐड मॉडल है, तो इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ, व्यू मॉडल मिनिमाइज। तो ये रहा अपना एडिट मॉडल जो हम लोगों ने रखा है बना के कि डेटा फेच करने के लिए। कूल। तो इसमें इनपुट है, एक आईडी है, नेम है, लास्ट नेम है, क्लास है, सेक्शन है, जैसे कि दिख रहा है आपको टेबल में, यहाँ पे देख लीजिए। तो इस ID, first name, last name, class and section, तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर हैं। तो उसके हिसाब से हम इस आईडी के हिसाब से हमको डेटा अपडेट कर लेना है। तो इस अभी यहाँ पे हमारा ये टेबल आ गया, इस टेबल को मिनिमाइज करता हूँ। ओके, एंड ये रहा अपना स्क्रिप्ट। तो ये एडिट बटन क्लिक करते ही ये सब फंक्शनैलिटी चल रहा है, तो उसमें टेक्स्ट बॉक्स में अपने फेच होके आ जा रहा है, राइट। तो इसको भी हम मिनिमाइज कर लेते हैं क्योंकि ये ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। एडिट, व्यू, ऐड, और ये जो है गेट डेटा फंक्शन का ये इधर से जो कॉल हो रहा है इज़ नथिंग बट टेबल को फेच करता है, इस टेबल को फेच करने में मदद कर रहा है, राइट। तो उस फंक्शन के ज़रिए हम लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं कोड है ये, जैसे कि आप फॉलो अप कर रहे हैं फ्रॉम पार्ट वन। तो गाइस अभी हम लोग अपडेट के लिए काम करना है। तो अपडेट का ऑलमोस्ट काम जैसे ये ऐड होता है तो सेम कोडिंग लगेगा हमको। तो एक काम करते हैं, इसी को हम लोग कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करके इसी को कॉपी करते हैं और इसको मॉडिफाई कर लेंगे क्योंकि ऑलमोस्ट सेम थिंग्स है। तो यहाँ पे इसको कॉपी करिए, control C and get back, और यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए। नाउ गाइस आपको अभी वेरी क्लियर से समझा देता हूँ इसमें क्या करना है हमें। देखिए ये रहा अपना अभी जो कॉपी किया है। तो फर्स्ट इसका नेम चेंज करते हैं। अपना एडिट फॉर्म में यहाँ अपडेट बटन, तो ये अपडेट बटन आपको यहाँ पे दिख रहा है। अभी देखिए यहाँ पे एडिट करता हूँ महेश जी पे, तो आपको ये अपडेट बटन दिख रहा है, राइट। तो उसी अपडेट बटन का नाम मैं ले रहा हूँ, क्लास नेम। तो इस क्लास नेम लिया और डॉट से असाइन कर लिया। ये डॉट यूज़ करना है, क्लास है तो डॉट है, आईडी रहेगा तो हैश है। तो क्लिक कर दिया। अभी इसके बाद इसमें कोड चेंज कर देते हैं।
तो यहाँ पे गाइस अभी हमको वेरिएबल सभी असाइन किया गया F name, last name, student and section. तो यहाँ पे एक और चीज़ इंपोर्ट करना है हमें, क्या है वो स्टूडेंट आईडी। स्टूडेंट आईडी रख लीजिए, फिर इसको कॉपी करके क्या रहेगा ये, आई I mean mean, इसका आईडी क्या है यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे आईडी एडिट करके है, तो इसको कॉपी करिए कंट्रोल सी और सेम विद दैट पेस्ट कर दीजिए यहाँ पे। इसको निकालिए, आईडी है तो हैशटैग यूज़ करके आ, इस्तेमाल करना है। फिर coming to first name, you have to copy edit first name, last name, class and section, वैसे ही सभी आपको कॉपी कर लेना है। तो हैश यूज़ करना है क्योंकि आईडी है, ID label also last name जो है ये भी आईडी है, हैश आईडी, एडिट क्लास जो है ये भी आईडी ही है, तो इसको भी एडिट कर लेते हैं, edit class and final one section है, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं हैश सेक्शन। तो सब सही हो गया अभी। तो गाइस ना अभी ये सब कंडीशन है कि अगर कुछ नहीं है इसके अंदर, जैसे कि अभी इसको मिनिमाइज करता हूँ यहाँ पे स्मॉल सा, देखिए अगर इसके ये सभी कंडीशन के अंदर डेटा है तो इसके अंदर जाएगा करके बोल रहा हूँ, नहीं है तो ये एक मैसेज आएगा, एरर मैसेज, ठीक है। तो एरर मैसेज ये है कि आ, ये बूटस्ट्रैप का एक अलर्ट पॉपअप मैसेज होता है जो कि आप क्लोज भी कर सकते हैं। तो इस अभी एक डेमो के लिए मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे एरर मैसेज के बदले यहाँ एरर मैसेज अपडेट करके नाम देता हूँ और इसको कॉपी करता हूँ आपको दिखाने के लिए कहाँ पे ये वर्क होगा। कॉपी करिए, फिर इसको यहाँ पे लेकर अपने फॉर्म में पेस्ट कर दीजिए, ये यहाँ पे जो कि वहाँ पे दिखाएगा करके। ओके, तो यहाँ पे सेव करिए और चलिए डेमो के लिए हम लोग चेक करते हैं पहले, मतलब एक कंडीशन एक वैल्यू एम्प्टी छोड़ते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे, अभी इस लास्ट नेम को मैं पूरा निकाल देता हूँ, कंट्रोल ए और क्लिक टू आई मीन पहले रिलोड करिए अपने पेज को। रिलोड होने के बाद आप एडिट करें, ये लास्ट नेम को निकाल दीजिए और click to update, let's see what happens, please enter all fields करके बोल रहा है, राइट। तो ऐसे ही हमें कंडीशन को सॉल्व कर रहा है, ठीक है। तो गाइस नाउ अभी हमको अपडेट पे ध्यान देना है। तो ये जस्ट आपको मैसेज दिखा रहा था कि कैसे इसको दिखाया जाता है करके।
नाउ कमिंग टू, अगर सब कुछ करेक्ट है तो यहाँ पे हमें अजाक्स क्वेरी से कॉल करके अपडेट करना है। तो फर्स्ट स्टेप टाइप पोस्ट ही रहेगा, अजाक्स कोड डॉट PHP पे जाने के लिए बोल रहा हूँ, और यहाँ पे चेकिंग ऐड है तो ऐड के बदले मुझे चेकिंग अपडेट करके बोलना है, राइट। और इसमें रहेगा एक और जो कि स्टूडेंट अंडरस्कोर आईडी, यहाँ पे पोस्ट में सेंड कर दिया, और ये जो वेरिएबल है आपने कॉपी किया बनाया है, इसको भी यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए, जो कि आसानी हो जाएगा सेंड करने के लिए पोस्ट मेथड के ज़रिए। ओके, तब ये सब बाकी सब सेम रहेगा। एंड नाउ सेक्शन में आते ही अब आई मीन सक्सेस मैसेज में आते ही आपको क्या होना है, ये मॉडल हाइड है, ठीक है। तो ये instead of hiding add model हमें क्या हाइड करना है, अपना मॉडल जो कि एडिट मॉडल है, राइट। तो उसको एडिट मॉडल को कॉपी करिए और इसको वहाँ पे रिप्लेस कर दीजिए। तो ये अपना एडिट मॉडल का कहाँ गया कोड, यहाँ पर है, तो ये यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, एडिट मॉडल हो गया और ये हाइड हो जाएगा, और सक्सेस में जो होते ही शो हो जाएगा कि हाँ जो भी है रिस्पॉन्स आया है उधर से। तो इस रिस्पॉन्स को कैसे आएगा करके मैं अभी बताऊंगा। एंड बैक टू ये जो है आपको student data is nothing but table का डेटा है, और ये नीचे फालतू चीज़ें इसको निकाल देते हैं, ये सिर्फ ऐड में काम आते हैं तो इसमें नहीं आते हैं। तो इस ये जो है आपको बोल रहा है कि ये स्टूडेंट डेटा जो है इसको नल कर दो और वापस स्टूडेंट डेटा को गेट कर, गेट डेटा कर दो, ठीक है। तो ये गेट डेटा फंक्शन आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग ऑलरेडी यहाँ पे फंक्शन यूज़ किए हैं। लेट मी मिनिमाइज दिस. हाँ, ये जो गेट डेटा है, ठीक है, तो ये गेट डेटा की वजह से वो वापस कॉल हो जाता है अपना टेबल। तो गाइस ये स्टूडेंट जो है यहाँ पर है, ये टेबल दिखाता हूँ आपको, ये आपको टेबल है, राइट। तो इस टेबल में ये देखिए, ये टेबल बॉडी के अंदर स्टूडेंट डेटा कॉल किया गया, तो यही चीज़ इधर कॉल करना हूँ बस, उसको नल करने के लिए, फिर उसको कॉल करने के लिए। तो गाइस ना मेन मुद्दा हमारा अपडेट का था, तो यहाँ पे अपडेट जो है इसको कॉपी करते हैं और चलते हैं अपने क्रड फोल्डर के अंदर, ajax CRUD के अंदर कोड डॉट PHP में जाना है हमें। तो कोड डॉट PHP पे चलिए, फिर लास्ट में चलते हैं हम लोग। तो यहाँ पे गाइस ऑलरेडी हमने कोड करके रख लिया है इस अपडेट के लिए, तो मैं जस्ट उसको पेस्ट कर लूँगा। तो just copy this and paste. See guys checking update, तो इसमें कुछ चेंजेस भी किए हैं मैंने। तो ये रहा आपका चेकिंग चेकिंग अपडेट, ओके। इसको कॉपी करिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, दैट्स इट. पेस्ट होने के बाद ले इसको डिवाइड कर लेता हूँ पेज को, बार बार शिफ्ट करना पड़ रहा है इसीलिए। ओके कूल। तो यहाँ पे ये स्टूडेंट आईडी जो है, इस स्टूडेंट आईडी को यहाँ पे पास करना है।
स्टूडेंट आईडी, फिर F name, L name, class और सेक्शन, ये जो चीज़ें हैं सभी इसमें पास करके इस वेरिएबल में रख लिया मैंने। अभी वेरिएबल तो पेस्ट हो गया है, अभी क्लोज कर देता हूँ इसको, यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो वैसे ही सब कुछ पास करके क्वेरी लगाएंगे, फिर अपडेट टेबल नेम जो कि स्टूडेंट है, ये स्टूडेंट्स जो कि अपने डेटाबेस में यहाँ पे ऑलरेडी हम लोग ने रखा है स्टूडेंट्स करके PHP CRUD का, ठीक है। तो PHP CRUD का स्टूडेंट्स है, वहाँ पे जाके आपको अपडेट करना है with the set F name, F name dollar F name, F name is nothing but your columns. यहाँ पे देख सकते हो आप F name, L name, class and section. तो ये चीज़ें सेम टू सेम होनी चाहिए और उसके हिसाब से ये वेरिएबल का डेटा यहाँ पे आना चाहिए। वेयर, अब इसके सेक्शन के बाद कामा मत लगाइएगा, कामा लगाएंगे तो आपका डेटा कभी नहीं सेव होगा ना अपडेट होगा, क्योंकि यही यही बहुत लोग मिस्टेक करते हैं कि कामा लगा के छोड़ देते हैं और बोलते हैं अपडेट नहीं हो रहा है। ओके, तो नाउ वेयर आईडी लगा के आईडी का कंडीशन चेक कर लीजिएगा, ये आईडी अपना यहाँ से स्टूडेंट आईडी आ भी गया है। उसके बाद अपना क्वेरी रन करना है, MySQL query, ये कनेक्शन चेक कर लीजिएगा आप। कनेक्शन चेक करने के लिए आपको डेटाबेस कनेक्शन करना पड़ेगा, तो जो कि यहाँ पर हमने ऑलरेडी कर रखा है हर चीज़ के लिए। ओके, ये निकाल देते हैं, ये नॉट रिक्वायर्ड ओवर हियर। तो गाइस अभी हम लोग सेम थिंग, अब उसके बाद अगर सही हो गया क्वेरी रन तो सक्सेसफुली अपडेटेड, अगर कुछ नहीं हो रहा है मतलब इसमें कोई एरर नहीं है तो सीधा इफ स्टेटमेंट के अंदर घुस जाएगा, नहीं तो एल्स में घुस जाएगा। तो यहाँ पे एक और रिटर्न कर लीजिए, समथिंग वेंट रॉन्ग और सक्सेसफुली अपडेटेड। तो ये जब रिटर्न हो रहा है राइट, तो ये अपना रेस्पॉन्स में चला जाता है एको, जो कि अजाक्स के सक्सेस में रेस्पॉन्स में आ जाता है। जो भी वहाँ पे एको हुआ है वो यहाँ पे मैंने कंकैटिनेट करके व्यू कर दिया है, सिंपल। तो गाइस अभी इसको टेस्ट कर लेते हैं हम लोग, चलिए, and let's go to form और यहाँ पे लोड करते हैं इस पेज को। कूल, अब ये मोहन कुमार है लास्ट का डेटा, तो यहाँ पे एडिट करना हूँ, मोहन कुमार एम लगाता हूँ, अपडेट करता हूँ, मॉडल गायब हो जाएगा और आई I मीन mean, और ये टेबल जो है रिलोड हो जाएगा, मतलब रिलोड नहीं होगा मतलब कॉल हो जाएगा, पेज लोड नहीं होने वाला है। ओके, लेट्स अपडेट, यहाँ पे क्लिक टू अपडेट, अपडेट हो गया, देखिए successfully updated without loading the page. ठीक है, थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा ये पेज लोड ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे लेट्स क्लिक ऑन सत्या कुमार पे, सत्या ब्रो कुछ भी लिख दीजिए। अपडेट करता हूँ, देखिए पेज लोड नहीं होगा, क्लिक, पेज लोड नहीं हुआ एंड चला गया है, राइट। तो इसको हम लोग अपना अपना क्लोज कर लेते हैं। तो यहाँ पे डेटा सभी करेक्टली सत्या ब्रो करके अपडेट भी हो चुका है। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही हम लोग सीखे कि how to update the data, जो कि प्रीवियसली एडिट सीखे थे और यहाँ पे अपडेट करना सीखे हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे कैसे डिलीट किया जाए विदाउट पेज रिलोड, ठीक है। तो thank you for watching this video guys, please subscribe, like and share.